हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? मेरे नए वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज जो है वो भाई दूज है, वेनसडे है आज। आज थोड़ी सी मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो मैंने आज कुछ किया नहीं। रात का ही खाना था, हम लोगों ने वही खाया एंड हम मतलब ऐसे ही थे दिन भर। हस्बैंड गए थे ऑफिस में और अभी जो है ना बच्चे भाई दूज सेलिब्रेट करेंगे, तो पीकू तिलक वगैरह कराएगी टप्पू को, तो इसलिए मैंने पीकू को रेडी करा दिया है। अभी बच्चे और हस्बैंड मेरे पीछे लग गए कि तुम भी, मैं सुबह से इसी पे हूँ, यही नाइटी पहनी हुई हूँ। तभी बच्चे और हस्बैंड कह रहे कि मम्मी तुम भी पहनो, तो मैं सोच रही हूँ कि मैं भी एक आधी कुर्ती वगैरह पहन लेती हूँ, थोड़ा सा रेडी हो जाती हूँ और हम लोग अच्छे तरीके से भाई दूज सेलिब्रेट करते हैं। मैंने पीकू को रेडी करा दिया है, शरारा सेट पहनाया है, उसके मामी मामा ने उसको गिफ्ट किया है उसके बर्थडे के लिए। ये जस्ट अभी दिवाली वाले दिन आया है, तो मैंने उसको वो पहना दिया, वो ऐसे ही नया रखा था तो मैंने वो पहना के उसको रेडी कराया है। मैं दिखाती हूँ।
तो यहाँ पे जो है पीकू रेडी हो गई है पिंक पिंक शरारा सेट पहन के, और काफ़ी अच्छे से उसको ड्रेस आ गया था, मतलब ऐसे लंबा छोटा कुछ भी नहीं हुआ, हल्का सा लूज़ लग रहा था, बट बच्चों को थोड़ा सा लूज़ ही कपड़े पहना हो तो ठीक है, मतलब बहुत नहीं बट हल्का हल्का सा था, तो मैंने कुछ फिटिंग विटिंग नहीं कराया है और वैसे ही पहना दिया मैंने उसको, और काफ़ी अच्छा लग रहा था, पिंक पिंक कलर था तो। और उसके बाद में मैं आ गई थी आरती जो है ना वो बनाने के लिए। तो शाम की मेरी दिया बाती वगैरह दिए लगाने सब कुछ हो गए थे, तो अभी मैं सिर्फ आरती के लिए एक दिया निकाल रही हूँ और आरती जो है ना वो बनाऊँगी। तो ये है अष्टगंधा, थोड़ा सा जो है ना दिया और फूल वगैरह रखूँगी मैं। और मैंने भी देखो सिंपल सी ये कुर्ती पहन ली है, और काफ़ी टाइम से जो है ना बच्चे और विवेक कह रहे थे कि तुम भी पहन लो, हम तीनों रेडी हो गए हैं तो तुम भी रेडी हो जाओ, क्योंकि मैं सुबह से जो है जब से नहाई थी मैं सुबह में, तो मैंने जो नाइटी पहनी थी बस मैं वो नाइटी में ही थी, ना मैंने बाल बनाए थे ना कुछ किए थे, मेरा मन ही नहीं हो रहा था, जैसे मैंने ब्लॉग के स्टार्टिंग में बताया था, मेरा मन नहीं हो रहा था कुछ भी करने का, तो इस वजह से। और यहाँ पे देखो टप्पू कुछ ना कुछ चीज़ें डालते जा रहा है, और काफ़ी टाइम के बाद में पीकू को सलवार पहनाया है दिवाली वाले दिन भी, और आज भी दिवाली वाले दिन भी हम लोगों ने पीकू को सलवार पहनाया था। मैंने भी उसके लिए ऑनलाइन जो है ना शरारा सेट ही ऑर्डर किया था, जो कि मैंने आप लोगों को दिखाया था। और अगर आप लोग मेरे इंस्टा पे रील नहीं देखते हो तो आप लोग मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे मैं अच्छे अच्छे रील्स जो है ना बना के तुरंत जो है ना वो अपलोड कर देती हूँ। कोई प्रोग्राम रहा है कुछ, अगर ब्लॉग नहीं भी डालती हूँ तो वहाँ पे रील्स जो है ना वो मैं अपलोड कर देती हूँ, तो आप चाहे तो मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है ना आरती जो है ना वो बन रही है, और पीकू जो है ना टप्पू को भी जो है ना भाई दूज का टीका लगाएगी और साथ ही में पापा को भी लगाएगी। हमारे यहाँ पे जो है ना राखी हो या भाई दूज का तिलक हो, वो भा, भाई को और पापा को, दादाजी को ऐसे कर सकते हैं हम लोग। और मतलब करते ही है, जब अगर घर में एक बेटी होती है ना तो वो अगर बड़े पापा हो, बड़े पापा को, दादाजी को, अपने पापा को, भाई को, चाचू को, सबको जो है ना तिलक करती है, ऐसे हमारे यहाँ है रीति रिवाज। मैं भी बचपन में अपने पापा को भी लगाया करती थी तिलक और राखी भी बांधा करती थी। तो ये सारे रिचुअल्स हैं। बच्चों को अगर हम लोग आज ये सारी चीज़ें सिखाएँगे ना तो आगे उनको समझ में आएगा। अभी तो वैसे इस साल उतना पीकू को बताने का ये नहीं लग रहा है, राखी में भी उतना नहीं बताना पड़ा, ना ही भाई दूज में। अभी वो खुद से कर लेती है क्योंकि अभी उसने एक दो साल से देख लिया है ना, तो इसलिए फ़र्स्ट राखी उसकी मिस हो गई थी क्योंकि काफ़ी टाइम निकल गया था टप्पू आते आते। तो राखी का भी एक टाइम पीरियड होता है कि उतने ही दिन तक बांधा जाता है। तो जब दूसरे साल से फिर पीकू ने राखी बांधना स्टार्ट किया था तो तब से मैंने उसको एक दो बार बताया और तब से अब वो खुद ही कर लेती है। और चीज़ें सिखाने से ही आती है, देखने से ही आती है। हर साल वो देखती है मम्मी कैसे बता रही है, कैसे करके दिखा रही है, तो जो है ना वो समझ जाती है। और जो है ना बच्चों की सारी चीज़ें आनी ही चाहिए। मैनर्स के साथ साथ जो है ना ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चों को सारी चीज़ें आए, घर में बच्चे हेल्प करें। और हमारे यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि छोटी है हेल्प मत कराने लगाओ, नहीं, हम लोग जो है ना पीकू को पहले से ही बताते हैं आपको ये काम करने वो काम करने हैं। अगर मैं बीमार होती हूँ या कभी भी ऐसे हेल्प की ज़रूरत होती है ना तो ऐसे बताना नहीं पड़ता है, पीकू खुद उठ के हेल्प कर लेती है। साथ ही में अभी टप्पू की भी जो है ना ट्रेनिंग चालू है बहुत सी चीज़ों की। तो मैंने पीकू को भी बचपन से ही बताया था, मतलब बहुत छोटी थी वो, तीन साल से जो है जब से स्कूल जाना स्टार्ट कर देते हैं ना बच्चे नर्सरी में, तब से बच्चों को डिसिप्लिन मैनर सिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। वरना बच्चे जैसे जैसे बड़े होते हैं ना, बाद में अगर आप उनको बोलोगे ना कि अपना मेस साफ़ करो या अपने बुक्स जगह पे रखो या अपना खाने की प्लेट उठाओ, तो वो नहीं सुनते हैं। तो अगर उनको आप नर्सरी से ही मतलब तीन साल से ही जब आप अगर उनको सिखाना चालू करोगे ना तो वो बराबर प्रॉपर से करते हैं, खाई हुई चीज़ प्लेट जगह पे रखेंगे, टॉयज़ कलेक्ट करना, ये सारी छोटी छोटी चीज़ें बच्चों को आनी ही चाहिए और बच्चों ने करना ही चाहिए। ये डिसिप्लिन हर बच्चे में होना चाहिए है। तो हम लोग वही कोशिश करते हैं दोनों बच्चों को देने की। अभी पीकू तो कर लेती है, टप्पू का थोड़ा सा ये है तो उसका ट्रेनिंग अभी चल रहा है, मतलब उसको हम लोग बताते रहते हैं कि खा लियो तो प्लेट रख दो, ग्लास रखो, ऐसे करो, ये वहाँ रखो, ऐसे करके। अभी वो भी जो है ना अपने दीदी का देखते देखते सीख रहा है। एक बच्चा अगर आपके घर में बड़ा है ना तो छोटा बच्चा अपने आप उसको देख देख के सीख जाता है। और यहाँ पे देखो विवेक का तिलक हो गया, विवेक मिठाई नहीं खा रहे थे तो पीकू ज़बरदस्ती उनके मुंह में पूरा डालने की कोशिश कर रही थी। तो यहाँ पे पापा और पीकू की मस्तियाँ जो है ना वो चालू ही थी। और मतलब दिन भर से एकदम ऐसी ही बैठी बैठी लेटी लेटी थी। शाम में तिलक विलक करते समय ऐसे हंसी मजाक होते होते बहुत अच्छा माहौल हो गया था हमारे घर में। भगवान के पास भी मेरी दिया बाती वगैरह सारी चीज़ें हो गई थी। और उसके बाद में फिर इन लोगों ने तिलक किया। फिर मुझे जो है ना मतलब मेरा मन फिर भी ठीक उतना नहीं लग रहा था, तो विवेक ने कहा कि चलो हम थोड़ा सा जो है ना बाहर मार्केट से एक राउंड भी लगा के आते हैं और साथ ही में घर भी जाके आते हैं। घर इन द सेंस ससुराल में, मतलब यहाँ से पास ही है हम मेरे इन लॉज का घर, तो हम लोग एक दो दिन में जो है ना चले जाते हैं, बच्चों को लेके चले जाते हैं। वो लोग अपने दादा दादी के साथ में जो है ना जाके खेल लेते हैं।
तो हम लोग कोशिश करते हैं हफ़्ते में दो तीन बार तो भी उन लोगों को लेके जा सके, थोड़ा टाइम स्पेंड कर ले। और आज वैसे भी हम लोगों को भी लग रहा था कि थोड़ा घर से बाहर निकला जाए, हम लोग मतलब मुझे लग रहा था। तो फिर विवेक ने कहा कि चलो मैं तुमको घुमा के लेके आता हूँ। तो हम लोगों ने पहले मार्केट में एक दो चक्कर लगाए, उसके बाद में फिर हम लोग जो है ना घर चले गए थे। तो मैंने घर में वैसे भी खाना नहीं बनाया था, तो वहाँ पे जो है ना मेरी जो जेठानी है, मतलब भाभी जो है, उन्होंने, ये है जो मेरी जेठानी हो, तो भाभी ने जो है ना खिचड़ी बनाई हुई थी तड़के वाली और उसके साथ में मिर्चियाँ फ्राई की थी। तो विवेक और मुझे बहुत पसंद है खिचड़ी और बच्चे भी आराम से खा लेते हैं। और सब लोग हमको फोर्स कर रहे थे कि तुम लोग खाना खा के जाना, जाओ, खाना खा के जाओ। तो फिर मैंने भी विवेक से कहा कि चलो खाना खा के ही चलते हैं। तो फिर विवेक तो पहले मान नहीं रहे थे, फिर बाद में उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है खा लेते। तो फिर हम लोगों ने यहीं से खाना वगैरह खा लिया था। और जब इतने सारे लोग खाना खाते हैं ना तो फिर बहुत ज़्यादा बर्तन हो जाते हैं। तो फिर मैंने भाभी से कहा कि चलो मैं आपको बर्तन घस के देती हूँ। तो उन्होंने कहा कि ठीक है तुम घस लो, मैं धो लेती हूँ। तो हम यहाँ दोनों मिलके बर्तन साफ़ कर रहे थे और बर्तन साफ़ वगैरह किया, थोड़ी देर फिर से बैठे बातें बातें की और उसके बाद में हम लोग निकल गए। तो विवेक ने हम लोग को थोड़ा सा जो है ना पंद्रह बीस मिनट के लिए लॉन्ग ड्राइव पे लेके गए थे और फिर वहाँ से हम लोग फिर घर वापस जो है ना आ गए थे। तो इस तरीके से था मेरा भाई दूज वाला दिन, भाई दूज वाला व्लॉग। होपफुली आप लोगों को ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलती हूँ मैं किसी ऐसी अच्छे से एक नेक्स्ट वीडियो के साथ में।